नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sarkari Today News के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि केवीएस में आ चुकी है नई भर्ती। जी हां दोस्तों, केंद्रीय विद्यालय संगठन केवीएस की तरफ से नई भर्ती का नया ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है इस साल 2023 का। दोस्तों ये जो भर्ती है बिना परीक्षा के बिल्कुल सीधी भर्ती निकाली गई है। अगर आप भी सीधी भर्ती के माध्यम से नौकरी पाना चाहते हैं तो केवीएस की इस भर्ती के लिए अप्लाई जरूर कीजिएगा। और यहां पर आपको ज्वाइनिंग मिल रही है वो भी 17 जुलाई को सीधा, ठीक है। तो सीधा आपको यहां पर ज्वाइनिंग लेटर मिलेगा 17 जुलाई को, तो अप्लाई जरूर कीजिएगा। दोस्तों ये जो भर्ती है ऑल इंडिया की भर्ती है, भारत के किसी भी राज्य या जिले में आप रहते हैं दोस्तों तो आप सभी अभ्यर्थी जो है महिला पुरुष मेल फीमेल सभी अभ्यर्थी जो है अप्लाई कर सकते हैं। वहीं दोस्तों अगर आपकी उम्र है अठारह से अट्ठावन साल तक की तो आप अप्लाई जरूर कीजिएगा। तो अप्लाई करने से पहले वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा क्योंकि हम आपको केवीएस की इस नई भर्ती की संपूर्ण जानकारी देंगे स्टेप बाय स्टेप। और आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। रोजाना इसी प्रकार नई भर्तियों की जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हर एक नई भर्ती की सूचना आपको सबसे पहले मिल सके। और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिएगा। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज की नई भर्ती के बारे में जो कि केवीएस की नई रिक्रूटमेंट है इस साल 2023 की। दोस्तों बिना परीक्षा के सीधी भर्ती निकाली गई है। उम्र सीमा जो है 18 से अट्ठावन साल रखी गई है। ऑल इंडिया की भर्ती है। सैलरी आपको पैंतीस हजार रुपए महीना मिल रही है, ठीक है। और 17 जुलाई को आपको सीधा ज्वाइनिंग मिलेगी। तो चलिए आपको बताते हैं कैसे आपको अप्लाई करना है सीधा वेबसाइट के माध्यम से। तो दोस्तों हमारी जो नंबर वन वेबसाइट है वो है Sarkari Today News dot com. यहाँ पर आपको सबसे पहले नई भर्ती की जानकारी दी जाती है। तो आप चाहें तो इसे गूगल में भी सर्च कर सकते हैं। जैसे ही आप गूगल में सर्च करेंगे Sarkari Today News dot com, आपको सबसे ऊपर सबसे पहले ये वेबसाइट मिल जाएगी, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं दूसरी वेबसाइट की ओर। ये है हमारी सेकंड नंबर की website neo world tech dot co dot in. तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं केंद्रीय विद्यालय संगठन की तरफ से नोटिफिकेशन जारी हो चुका है जिसकी संपूर्ण जानकारी हम आपको दे रहे हैं और इसके आवेदन आप देख सकते हैं सत्रह जुलाई तक चलेंगे, ठीक है। तो हम आ चुके हैं सीधा ऑफिशियल वेबसाइट पर और आज हम बात करेंगे केंद्रीय विद्यालय संगठन केवीएस की नई भर्ती के बारे में। दोस्तों केवीएस की तरफ से जो भर्ती निकाली गई है आप देख सकते हैं पीजीटी की भर्ती है, टीजीटी की भर्ती है और बाल वाटिका टीचर की है और यहाँ पर करियर काउंसलर की है, स्पेशल एजुकेटर की है, प्राइमरी टीचर की है। मल्टीपल जॉब से अप्लाई आपको ऑफलाइन करना है और सिलेक्शन का प्रोसेस केवल आपका इंटरव्यू के माध्यम से रहेगा, आपकी एग्जाम नहीं होगी। उम्र सीमा जो है अठारह से पैंसठ साल है, आयु सीमा में छूट है। क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो बारहवीं कक्षा, ग्रेजुएट पास और बीएड पास सभी अभ्यर्थी जो हैं अप्लाई कर सकते हैं। वहीं दोस्तों इसके लिए आपका जो इंटरव्यू होगा वो सत्रह जुलाई को रखा गया है और ये रहा लिंक अप्लाई करने का नोटिफिकेशन के साथ, ठीक है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर आपको सारी डेट्स दे रखी है कि आपका इंटरव्यू कब होगा, आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं अट्ठाईस जुलाई को आपका रिजल्ट भी जारी कर दिया जाएगा, आपको हाथों हाथ ज्वाइनिंग भी मिल जाएगी, ठीक है। वहीं दोस्तों कौन कौन सी पोस्ट है डिटेल्स में आप जानकारी ले सकते हैं, क्वालिफिकेशन क्या रखी गई है, सारी जानकारी यहाँ पर दे रखी है। नीचे आपको एप्लीकेशन फॉर्म भी दिया गया है, ये एप्लीकेशन फॉर्म है, इसको आपको भर करके सबमिट करना होगा इंटरव्यू के समय, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एड्रेस भी दिया गया है पिन कोड के साथ में, यहीं पर ही आपको जाना होगा इंटरव्यू के लिए। और अधिक जानकारी के लिए सूचना को ध्यान से पढ़िएगा। कोई भी सवाल है तो कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।